जब हमारे भारत को अंग्रेजों ने घुलामी की बेडियों में बांध रखा था उस वक्त एक आंदोलन उट खड़ा हुआ जिसने पूरे देश को एक कड़ी में जोड़ा उन बेडियों को तोड़ा और देश को आज़ादी दिलवाई एकता की वो मिसाल खड़ी की जो सदा के लिए इतिहास के पन्नों में सुनेहरे अक्षरों में अंकित हो गई उस आंदोलन का नाम था कॉंग्रेज आज़ादी के बाद सदियों की मार और अत्याचार से तूटे विखरे देश को जोड़ने का मुश्किल काम किया असल में भारती राष्ट्रिय कॉंग्रेस की कहानी तो आजादी से अरसों पुरानी है ये भारत के लोगों की आवाज है मृदुल मगर सशक्त ये देश की हिम्मत, संकल्प और आत्म विश्वास का साक्षात स्वरूप है कॉंग्रेस आज भी याधरा पर है देश को जोडने की, नफरत को तोडने की, हर संघर्ष में अपने मूल मन्त सबसे पहले देश पर कायम रहते हुए न रुकेगी, न ठकेगी, चलती रहेगी भारत जोडने तक